हेलो एवरीवन, आप सभी को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने ही चैनल में। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब अच्छे हैं, मैं भी अच्छी हूँ। और अभी हो रहा था इवनिंग का टाइम और यहाँ पर देखिए मैं बना रही हूँ खीर। खीर इसलिए बना रही हूँ क्योंकि दूध ना ज़्यादा हो गया था घर में, तो मैंने सोचा कि जो दूध अगले दिन का है ना तो वो मैं सॉरी पिछले दिन का है वो उसमें मैं खीर बना देती हूँ और आज के जो दूध है वो मैं उबाल के रख देती हूँ। तो वहाँ पर मैंने चढ़ा के आ गई हूँ मैं खीर और दूध दोनों गैस पे, मतलब दोनों चूल्हे पे। और इधर मैं आई हूँ सब्ज़ी काटने के लिए, मतलब डिनर का जो बनाना है वो सब। और एक दो सब्ज़ी मैं बना के रख दूँगी जो कल सुबह मेरे हस्बैंड ले जाएंगे खाना। एक साथ दो तीन सब्ज़ी नहीं बन पाता है सुबह सुबह उठ के, तो एक दो सब्जी ना मैं बना के रख देती हूँ रात में। अभी तो ठंडी का सीज़न चालू हो गया है तो बहुत ज़्यादा मतलब सुबह के टाइम पे बहुत ठंडी लगने लगती है, आलस आता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैं मेथी के साग जो है वो मैं छांट के रखी थी पहले से। और यहाँ देखिए अर्पित खा रहा है नूडल, तो मैंने उसको भी बना के दिया है। सिर्फ उन वो नहीं खाया, मेरे हस्बैंड ने भी खा लिया है ड्यूटी से आके। और थोड़ा सा वो सूट कर रहे थे तो मैंने कहा कि कर दीजिए, नहीं तो मेरा कोई मूड नहीं था आज सूट करने का, क्योंकि मेरा तबीयत ना ठीक नहीं है। लेकिन मैं देखिए बात कर रही हूँ और काम तो करना ही पड़ेगा, तबीयत ठीक हो या फिर ना हो। अगर मैं बनाना छोड़ दूँगी ना खाना तो क्या होगा, एक तो ऊपर से उनको बाहर खाना पड़ेगा और उससे उनकी उनकी भी तबीयत ख़राब होगी। और घर में तो मुझे खाना वैसे बनाना ही है अर्पित के लिए, और अगर मैं भी नहीं खाऊंगी तो मेरा भी तबीयत और बिगड़ जाएगा। इस वजह से अगर थोड़ा बहुत मेरा तबीयत ख़राब भी होता है ना तो मैं उसको नज़रअंदाज कर देती हूँ और अपना काम पे लग जाती हूँ। वरना अगर काम छोड़ दूँगी तो और ज़्यादा तबीयत बिगड़ जाएगी। सो लिया एक बार ना, बिस्तर पकड़ लिया तो समझो कि हो गया उसका। तो बस मैं यहाँ पर काम करने के लिए आ गई हूँ। और यहाँ देखिए मैंने बरबटी काट लिया है और गाजर आलू ये सब डाल के एक सब्जी बनाऊँगी। और इधर जो है मेथी का साग जो मैंने छांट के रखे हैं ना, एक दिन बनाई थी और ये आधा रह गया है। और मेथी अभी बहुत मतलब महंगी भी आ रही है और इतना टेस्टी लग रहा है ना खाने में। अभी नया नया मेथी आ गया है, मतलब जो विंटर का जो सब्जी है ना वो लगभग आने लगा है, लेकिन अभी पहला पहला आ रहा है ना तो थोड़ा महंगा भी हो रहा है। लेकिन क्या कर सकते हैं, मेथी बहुत पसंद है। तो देखिए मैंने सब्जी काट लिया है और इधर देखिए मेरा जो खीर है वो बन के रेडी हो गया है। अभी आधा मेरे हस्बैंड जी को दे दूँगी, वो खा लेंगे, उनको खीर बहुत पसंद है। तो खीर वैसे मुझे और अर्पित को उतना पसंद नहीं है, मैं तो थोड़ा बहुत खा लेती हूँ, लेकिन अर्पित ना बिल्कुल भी नहीं खाता है, एकदम एक चम्मच भी आप खिला नहीं पाओगे अर्पित को। तो दुख होता है कभी कभी कि कुछ चीज़ें जो है मैं बनाती हूँ लेकिन अर्पित को अभी तक मैं खिला नहीं पाती हूँ, पता नहीं कब तक वो खाएगा। तो ये देखिए मैं सब्ज़ी बनाने के लिए आ गई हूँ आप लोगों से बात करते करते। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल डाला, तेल के ऊपर आ, मतलब तेल गरम हो गया, उसके बाद मैंने यहाँ पर पाँच फोड़न डाला और यहाँ पर एक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। प्याज थोड़ा सा मैं चला लूँगी, तब तक सब्जी को ना मैं वॉश कर लेती हूँ। सब्जी को मैंने अभी तक धोया नहीं है, मतलब धो के रखा हुआ था फ्रिज में, लेकिन काटने के बाद एक बार धोना पड़ता है ना, तो वही मैं अभी धो लूँगी। और प्याज ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए उसके बाद ही मैं सब्जी को डाल दूँगी। तो यहाँ देखिए मैं सब्जी को बस थोड़ा सा हल्के हाथों धो लेती हूँ, नहीं तो ये धोआ मतलब धुला हुआ सब्जी ही है। तो ये देखिए प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है और थोड़ी देर चलाने के बाद मैं यहाँ पर सब्जी डालूँगी। और आप लोगों को वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा, वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि मेरी थोड़ी सी हेल्प हो जाए। और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद घंटी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, तो आने वाले मेरे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा और सबसे पहले वीडियो आप देख पाएंगे और मेरी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए सब्जी को मैंने डाल दिया है और कितना कलरफुल लग रहा है ना, सच्ची में बहुत अच्छा लगता है। विंटर का जो सब्जी होता है ना, ऐसे ही सब कलरफुल होता है। और इसमें अगर आप शिमला मिर्च डालना चाहते हो तो वो भी डाल दीजिएगा। शिमला मिर्च वैसे खाना बहुत अच्छा होता है, लेकिन बहुत दिन हो गया है मेरे घर में शिमला मिर्च नहीं है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ हल्दी पाउडर, नमक, जीरा पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर, और साथ में डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा मसाला ज़्यादा ज़्यादा नहीं डालूँगी। और ये सब्जी जो है ये चावल के साथ भी खाऊंगी, मतलब कल, और आज रोटी बनाऊंगी तो रोटी के साथ भी हो जाएगा। और साथ में वो साग बनाऊंगी और आ, क्या है अरबी, अरबी भी मैं काटूंगी। अभी अरबी को ना काटा नहीं है, साग काट लिया है लेकिन अरबी अभी काटना बाकी है, तो अरबी की भी सब्जी बनाऊंगी वो कल के लिए। तो ये देखिए सब्जी को थोड़ा सा चला देती हूँ, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ और आप लोग देखते जाइएगा वीडियो को।
तो ये देखिए मेरा सारा खाना बन गया है और यहाँ पर देखिए मेथी के साग है, सेम और आलू के साथ मैंने बनाया है। और ये रोटी ना पूरा का पूरा रोटी मेरे हस्बैंड ने बनाया है। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, खाना वगैरह बना ली थी, सब्जी वगैरह, उसके बाद मैं सो गई थी। तो ये सारा खाना देखिए बन गया है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय, सब अच्छे से रहिए, खुश रहिए, टेक केयर।